हेलो एवरीवन, ये जो वैकेंसी है ये Science के जो कैंडिडेट्स हैं उनके लिए बहुत ही अच्छी वैकेंसी है। Scientist के पोस्ट के लिए है, वो भी csir की national chemical laboratory जो कि पुणे के अंदर है उसमें है। इसमें Scientist, सीनियर Scientist की पोस्ट आई हुई है। जो अप्लीकेशन की जो लास्ट डेट है वो 10 मार्च 2022 है ऑनलाइन की। Scientist पोस्ट के लिए 10 पोस्ट है, जिसमें 6 अनरिजर्व की है, 2 ओबीसी, एक एससी और एक ओबीसी बैकलॉग की वैकेंसी है। जो पे स्केल है वो लेवल 11 का है, सेवेंथ पे कमीशन का। फॉर्म के लास्ट डेट यानी कि 10 मार्च 2022 पर जो है वो एज काउंट होगी। वहाँ पर जो मैक्सिमम एज है 32 इयर्स ही होनी चाहिए। सीनियर Scientist पोस्ट जो है वो 4 पोस्ट है अनरिजर्व में, लेवल 12 का पे स्केल है यहाँ पर, और जो मैक्सिमम एज लिमिट है वो 37 इयर्स है। इसके बाद है प्रिंसिपल Scientist की पोस्ट, 6 पोस्ट आई हुई है और जो मैक्सिमम एज है वो 45 इयर्स है। ऑनलाइन एप्लीकेशन जो है वो 31 जनवरी से भरने शुरू हो चुके हैं, तो इसको जल्दी भरिए। लास्ट डेट जो है वो 10 मार्च है। वहीं पर एप्लीकेशन फॉर्म फिल करके और उसका प्रिंट आउट लेकर के और साथ में जो भी नेसेसरी डॉक्यूमेंट्स हैं उसके साथ एप्लीकेशन फॉर्म को एनसीएल भेजने की जो लास्ट डेट है वो 21 मार्च 2022 है। Scientist पोस्ट के लिए जो इसेंशियल क्वालिफिकेशन है वो पीएचडी है। पीएचडी सबमिट हो, हो चुकी होनी चाहिए फॉर्म भरते टाइम। पीएचडी जो मांगी है वो chemical engineering, chemical technology, polymer engineering, material science या फिर मटेरियल इंजीनियरिंग के अंदर होनी चाहिए। इसके अलावा polymer engineering, polymer technology, plastic engineering और प्लास्टिक टेक्नोलॉजी के अंदर भी अगर आपकी पीएचडी है तो आप ये फॉर्म फिल कर सकते हो। हर बार जो इन्होंने कैटेगरी डिवाइड की हुई है Scientist पोस्ट के अंदर, वहाँ पर उसके अकॉर्डिंग क्वालिफिकेशन मांगी हुई है। जो पीएचडी की क्वालिफिकेशन है वो ऑलमोस्ट सेम लग रही है, लेकिन जो डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन है वो रिसर्च वर्क के अकॉर्डिंग डिफरेंट होती जा रही है। तो जिन भी कैंडिडेट्स का जो भी रिसर्च वर्क रहा होगा उनके पीएचडी ड्यूरेशन टाइम पर, वो उसके अकॉर्डिंग अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं, उसके अकॉर्डिंग अपना जो पोस्ट है उसको मेंशन कर सकते हैं। जैसे ओबीसी बैकलॉग की वैकेंसी के अंदर पीएचडी सबमिटेड चाहिए, बट पीएचडी माइक्रोबायोलॉजी में, बायोटेक्नोलॉजी, माइक्रोबियल Science इनमें किसी के अंदर चाहिए। साथ ही जो डिज़ायरेबल वर्क है वो इसके अकॉर्डिंग है। पेपर पब्लिश होने चाहिए, पेटेंट हो, पेटेंट आपके इस एरिया के अंदर आपके पास पेटेंट हो, कई सारे रिसर्च पेपर हो हाई इम्पैक्ट फैक्टर्स के, तो वो काफ़ी अच्छा होगा, डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन के अंदर है ये।
सीनियर Scientist की पोस्ट के अंदर कैटेगरी अनरिजर्व्ड है। वहीं पर जो इसेंशियल क्वालिफिकेशन मांगी गई है वो पीएचडी मांगी है इन्होंने, chemical engineering, chemical technology, material engineering, polymer engineering ये में होनी चाहिए या फिर पीएचडी मटेरियल Science के अंदर हो और साथ में दो साल का जो रिसर्च एक्सपीरियंस होना चाहिए पीएचडी के बाद R and D research and development areas में। इसके अलावा सीनियर Scientist की पोस्ट में पीएचडी मांगी है केमिस्ट्री के अंदर, साथ में दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए पीएचडी के बाद, वो भी रिसर्च एंड डेवलपमेंट एरिया में। प्रिंसिपल Scientist की पोस्ट के अंदर पीएचडी प्रिंसिपल Scientist के लिए जो क्वालिफिकेशन मांगी है वो पीएचडी केमिस्ट्री, बायोकेमिस्ट्री, फार्माकोलॉजी या फार, फार्मास्यूटिक्स में होना चाहिए। पीएचडी के बाद कम से कम तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, वो भी जो ये relevant research and development areas है उसके अंदर। उसके अलावा जो भी आपका डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन है वो ये रहा कि सिग्निफिकेंट रिसर्च कंट्रीब्यूशन होना चाहिए, ठीक है, नेशनल और इंटरनेशनल जर्नल में, वो भी एज अ फर्स्ट ऑथर। इसके अलावा कुछ करस्पॉन्डिंग ऑथर में भी आपके पब्लिकेशंस होने चाहिए, तो जिनमें ये बहुत ज़्यादा हाई क्वालिफिकेशंस होगी उन कैंडिडेट्स को प्रेफर, प्रेफरेंस दी जाएगी। जो एज का कैलकुलेशन है वो 10 मार्च 2022 के दिन पर होगा। उसके अलावा जो एज में रिलैक्सेशन है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के रूल्स के अकॉर्डिंग दिया जाएगा एंड पोस्ट में जो भी पोस्ट मेंशन की गई है वो सारा यहाँ पर फॉलो होगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के रूल्स। अगर आपकी सारी क्वालिफिकेशन फुलफिल होती है उसके बाद भी ज़रूरी नहीं कि आपको इंटरव्यू के लिए बुलाएंगे। ये जो इनकी कमेटी बनाएंगे स्क्रीनिंग कमेटी, उनका अपना क्राइटेरिया होगा, उसके अकॉर्डिंग वो जो कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्ट करेंगे। तो जिन्हें भी लग रहा है कि हाँ मेरी क्वालिफिकेशन मैच कर सकती है, मैंने इतना रिसर्च वर्क कर लिया है कि इस नोटिफिकेशन में जो भी क्वालिफिकेशंस मांगी गई है मैं उसको फुलफिल कर सकता हूँ, तो वो एलिजिबल कैंडिडेट ऑनलाइन जो फॉर्म है उसको फिल कर सकते हैं एनसीएल की वेबसाइट पर जा कर के। इसका ये जो पीडीएफ है वो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक कर दूंगी। इसके अलावा जब आप 10 मार्च तक ऑनलाइन एप्लीकेशन अपना फिल कर दो तो उसके बाद उसका प्रिंट आउट लेकर के जो भी आपके एजुकेशनल सर्टिफिकेट्स हैं, मार्कशीट्स हो गई, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट हो गए, उनको रजिस्टर्ड या स्पीड पोस्ट के द्वारा भेज दो, ठीक है। इसके अलावा कोई और तरीके से अगर आप अपनी हार्ड कॉपी भेजते हो तो ये बिल्कुल भी कंसीडर नहीं करने वाले। अगर आप हैंड सबमिशन जा करके भी करते हो तो भी ये कंसीडर नहीं करेंगे, ठीक है। तो 10 मार्च 2022 तक शाम को साढ़े पाँच बजे तक आप फॉर्म भर सकते हो। जो एप्लीकेशन फ़ीस है वो सौ रुपये है प्रत्येक पोस्ट के लिए, जिसको आपको ऑनलाइन पेमेंट करनी है NEFT, bank transfer, net banking के द्वारा एनसीएल के जो डायरेक्टर हैं उनके नाम पर।
ये रहा अकाउंट नंबर, जो बैंक का नेम है, अकाउंट नंबर, उसका आईएफएससी कोड, ब्रांच कोड और ब्रांच नेम। तो बस इस इस इंफॉर्मेशन का यूज़ करके आपको अपनी जो एप्लीकेशन फ़ीस है उसको फिल करना है। जो कुछ इन कैंडिडेट्स के लिए जो है एप्लीकेशन की जो फ़ीस है उसमें छूट दी गई है। तो जब आपका फॉर्म कंप्लीट फिल हो जाए, आपकी सारी जो डॉक्यूमेंट्स हैं जो वो आप सेल्फ अटेस्ट करके एक अच्छा सा एनवलप ले करके उसके ऊपर ये मेंशन करके कि application for the post of, फिर आपकी पोस्ट, फिर आपका जो पोस्ट का कोड है, क्योंकि जो इन्होंने पोस्ट दी हुई है उनके अंदर अलग अलग कोड बनाया और हर कोड के लिए इन्होंने अलग अलग क्वालिफिकेशन और डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन मांगी है। तो आप अपने अकॉर्डिंग वो पोस्ट देख लेना, उसके अकॉर्डिंग पोस्ट कोड देख लेना नोटिफिकेशन से और उसको यहाँ पर भर देना। ठीक है, इसके बाद जो इसका एडवर्टाइजमेंट नंबर है वो डाल के रजिस्टर्ड पोस्ट या स्पीड पोस्ट के द्वारा भेज देना। आपका जो ये पोस्ट है वो 21 मार्च 2022 तक शाम को साढ़े पाँच बजे तक पहुंच ही जाना चाहिए। कहाँ पर? Controller controller of administration C S I R N C L doctor Homi Bhabha road, Pune, Maharashtra के अंदर। अगर कोई कैंडिडेट एक से ज़्यादा पोस्ट कोड के लिए पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो हर बार नया फॉर्म भरिए, फिर उसका प्रिंट आउट लीजिए, फिर सारे क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट्स लगाइए, फिर एनवलप लीजिए, उसके अंदर सारी पोस्ट कोड डालिए और उसके बाद इसको पोस्ट करिए सेपरेटली। तो फॉर्म है वो इकतीस जनवरी से भरने शुरू हो चुके हैं। जो लास्ट डेट है वो 10 मार्च 2022 है ऑनलाइन फॉर्म भरने की, ऑनलाइन फॉर्म भरने की। वहीं पर जो हार्ड कॉपी पहुंचने की है वो 31 मार्च 2022 है। तो जो भी कैंडिडेट्स इस डिज़ायरेबल और इस एसेंशियल क्वालिफिकेशन को फुलफिल कर रहे हैं वो कृपया ज़रूर फॉर्म भरें। I hope आपके सपने को उड़ान मिले और आप काफ़ी ऊंचाइयों तक जाएं। उसके लिए all the very best. Thank you.